Bollywood के दिग्गज अभिनेता और कपूर खानदान के सबसे छोटे बेटे rishi kapoor का निधन हो गया है। सड़सठ साल की उम्र में उन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ दुनिया को भी अलविदा कह दिया। आपको बता दें, rishi kapoor कैंसर से पीड़ित थे। पिछले कुछ दिनों पहले वो अस्पताल में भर्ती थे। rishi kapoor के निधन के बाद परिवार के साथ पूरे देश भर में शोक की लहर गूंज रही है। अपने शानदार अभिनय और लोगों के दिल में जगह बनाने वाले अभिनेता rishi kapoor अपने दौर के सबसे पसंदीदा कलाकारों में से एक थे। साथ ही ये अपने बेबाक बयानों के लिए भी जाने जाते हैं। आज हम आपको इनकी एक लव स्टोरी के बारे में बताते हैं। आपको बता दें कि rishi kapoor से शादी करने के बाद नीतू सिंह ने अपना करियर से नाता तोड़ दिया था। नीतू सिंह ने rishi kapoor से साल 1980 में शादी की थी। नीतू सिंह अपने ज़माने की काफ़ी फेमस अभिनेत्री हुआ करती थी। इनकी लव स्टोरी भी एकदम फिल्मी ही है। आपको बता दें, rishi kapoor और नीतू सिंह की लव स्टोरी यश चोपड़ा की फिल्म कभी कभी से शुरू हुई थी, जिसके बाद इन दोनों ने एक दूसरे का अब तक साथ निभाया। ये फिल्म दोनों के करियर की पहली फिल्म थी, जिसके बाद इन दोनों का रिश्ता शुरू हुआ। इस फिल्म के बाद ऋषि और नीतू को कई सारी फिल्मों में साथ देखा गया। नीतू से पहले rishi kapoor यास्मीन को डेट कर रहे थे, लेकिन इनका रिश्ता कुछ समय के लिए ही था, ज़्यादा नहीं चल पाया। इस बात का खुलासा एक इंटरव्यू में हुआ। उन्होंने ये बताते हुए कहा कि मैं पहली बार आर के स्टूडियो में ऋषि से मिली थी, जहां वो अपनी फिल्म बॉबी की शूटिंग कर रहे थे, लेकिन हमारी जान पहचान जहरीला इंसान के सेट पर हुई। पहली बार ऋषि से मिलकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो मेरी हर बात पर मुझे टोक रहे थे, जिसकी वजह से मुझे लगा कि ये बहुत अकड़ू इंसान है। लेकिन फिर धीरे-धीरे हमारी दोस्ती हुई और फिर हमने शादी का फैसला लिया। फिर शादी के बाद नीतू ने बॉलीवुड को अलविदा कह दिया, जिसके बाद 2009 में वापस इंडस्ट्री में फिल्म लव आजकल से वापसी की थी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.